एसिड वाला चैप्टर हम लोग शुरू करते हैं। इसका जो आपका आईयूपीएसी वाला पार्ट है वो तो तुम लोगों को आता ही है, ठीक है। उसमें मुझे नहीं लगता किसी को कहीं भी किसी भी प्रकार की दिक्कत है, बट हाँ, जो कार्बोक्सिलिक एसिड में जब डाइबेसिक एसिड्स आते हैं तो उनकी जो आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर है वो मुझे तुम लोगों को याद करने का ऑर्डर्स बताना है। वो मुझे नहीं लगता ज़्यादा कुछ ऐसा खतरनाक काम है कि जिसके लिए अभी एकदम स्टार्टिंग में ही तुम्हें इंट्रोडक्शन दे दिया जाए, अदरवाइज तुम्हारी आगे की क्लासेस बर्बाद हो जाएंगे एंड एंड ऑल। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत कर रहे हैं उस इंट्रोडक्शन को स्किप करते हुए प्रिपरेशन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड से, ठीक है। प्रिपरेशन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड हम लोग शुरू करते हैं। तो देखो, कार्बोक्सिलिक एसिड को अगेन प्रिपेयर करने के आपके पास वेरियस मेथड्स हैं। जैसे अगर हम लोग इस बात पे गौर करें कि आप लोगों ने स्टार्टिंग से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या-क्या चीज़ें पढ़ी हैं, तो आपकी नज़र में आएंगे अल्केन्स, ठीक है। क्या हम अल्केन्स की मदद से कार्बोक्सिलिक एसिड प्रिपेयर कर सकते हैं क्या, ठीक है। मे बी करो नहीं करो बात की बात है, बट अल्केन्स पढ़ा है आपने, अल्कीन्स एल्काइंस पढ़ा है, ठीक है। हमने अल्कोहल्स पढ़ा है, साथ ही साथ में हम लोगों ने अल्डिहाइड्स कीटोन्स पढ़े हैं, हमने आपका अल्काइल हैलाइड पढ़ा है, ठीक है, कुछ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट वाली चीज़ें भी पढ़ी हैं। तो इन सारे सबस्ट्रेट्स की मदद से अब हमें धीरे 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 क्या करना है, आप लोगों के कार्बोक्सिलिक एसिड प्रिपेयर करना शुरू करना है। तो बेसिकली चैप्टर जो है आप लोगों का वो कैसा है, आपका completely carboxylic acids and their derivatives, ठीक है, इस पर है वाली चीज़। लेकिन हम लोग यहाँ पे पर्टिकुलरली जिस चीज़ को डिस्कस करेंगे वो रहेगा पहले सिर्फ कार्बोक्सिलिक एसिड्स और उसके बाद उसके डेरिवेटिव्स वाले पार्ट में आएंगे, ठीक है। और ये भी देख लेंगे कि तुम्हारी बोर्ड्स में इस साल वो चीज़ अगर है तो कितनी है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वो मैं ग्रुप में बता दूंगी अलग से। चलो तो आगे कंटिन्यू करते हैं कार प्रिपरेशन और कार्बोक्सिलिक एसिड्स में। तो सबसे पहला तरीका जिसको हम लोग आज यूज़ करने वाले हैं कार्बोक्सिलिक एसिड्स को प्रिपेयर करने के लिए वो रहेगा फ्रॉम नाइट्राइल्स, ठीक है। वो कहाँ से रहेगा, आप लोगों के नाइट्राइल से रहेगा, फ्रॉम नाइट्राइल्स एंड Amides, बराबर कहाँ से, नाइट्राइल्स एंड Amides. तो पहले तो मैकेनिज्म समझेंगे, जिनको मैकेनिज्म समझने में कोई इंटरेस्ट नहीं है वो स्किप कर दो, आखिरी वाला पार्ट देख लो जहाँ पे नोट्स और ट्रिक्स लिखे होते हैं, बस बात खत्म, ठीक है। तो नाइट्राइल्स एंड Amides को समझते हैं। What do you mean by nitriles? Cyanide group R, जब आपका कोई भी अल्काइल ग्रुप किसी भी इस तरीके के ग्रुप से अगर कनेक्टेड है then they are termed as nitriles group, right. अच्छा, और उसके बाद what do you mean by the term amide group? जब आप लोगों का मान लेते हैं कोई भी कार्बन की चेन अगर इस तरीके से कनेक्टेड है R C double bond O N H two वाले ग्रुप में, तो इसको हम लोग कहते हैं अमाइड। अब रहता कैसा है, अगर आपको नाइट्राइल से कार्बोक्सिलिक एसिड जाना है, ठीक है, आपकी जर्नी है यहाँ तक पहुँचने की, ये सी ट्रिपल बॉन्ड एन हटेगा और उसके बदले में R C O O H आएगा।
या फिर आपको ये भी किया जा सकता है कि आपके पास अमाइड्स है, ये जो सी ओ एन एच टू वाला ग्रुप है ये हटेगा और आएगा आर सी ओ ओ एच वाला ग्रुप, बराबर है, ये वाला ग्रुप आपके पास आ गया। तो ये जो जर्नी होती है नाइट्राइल से कार्बोक्सिलिक एसिड तक अगर आपको डायरेक्ट कूद कर पहुँचना है, ठीक है, तो आपको दो बार मतलब टू टाइम्स आपको क्या करनी पड़ती है, हाइड्रोलिसिस करनी पड़ती है। अब इस पर्टिकुलर हाइड्रोलिसिस को आप एसिडिक मीडियम में भी करवा सकते हो और आप इसको बेसिक मीडियम में भी करवा सकते हो। अब दोनों में करवाने से क्या फ़र्क पड़ेगा वो हम देख लेंगे। और अगर आपके पास ऑलरेडी अमाइड है और अमाइड से फिर आपको कार्बोक्सिलिक एसिड में अगर जाना है तो सिर्फ आपको एक ही बार क्या करानी पड़ेगी, उसकी हाइड्रोलिसिस करानी पड़ेगी, चाहे वो आप एसिडिक कराओ या चाहे आप उसको बेसिक करवाओ, बात वहीं पे ख़त्म हो जाती है, ठीक है, चाहे आप एसिडिक कराओ या चाहे बेसिक कराओ, वो लेकिन सिर्फ एक बार। तो तुम्हें नहीं लगता कि शायद ये चीज़ कुछ इस प्रकार से चल रही होगी कि पहले हम लोगों के पास साइनाइड होता होगा, साइनाइड में जब हम लोग एक बार हाइड्रोलिसिस करते होंगे तो एक बार की हाइड्रोलिसिस से तुम लोगों को अमाइड मिलता होगा और फिर उस अमाइड की वापस से हाइड्रोलिसिस करते होगे तब जाकर तुम लोगों को क्या ऑब्टेन होता होगा, आपको मिलता होगा कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। ये होती है ऑल ओवर द जर्नी कि साइनाइड का एक बार हाइड्रोलिसिस किया तो आप लोगों की जर्नी कहाँ पे आके रुक गई, अमाइड पे आके रुक गई। फिर अगर उस अमाइड को और फर्दर अगर हाइड्रोलाइज किया जाए तो फिर जाके वो किस में कन्वर्ट होगा, आप लोगों के कार्बोक्सिलिक एसिड में। ये इस तरीके से हमें चलना है। तो पहले हम लोग इस बारे में बात कर लेते हैं कि इस क्वेश्चन की ट्रिक क्या है और फिर बाद में मैं आखिरी पार्ट में मैकेनिज्म समझा देती हूँ, ठीक है। तो देखो तीसरा पार्ट, इसको ट्रिक वाइज कैसे काम करेंगे। लेट से आप साइनाइड है आपके हाथ में, ठीक है, लेट से आपके हाथ में साइनाइड है और आपको बोला जा रहा है कि तुझको अमाइड बनाना है, हाइड्रोलिसिस करनी है और तुमको अमाइड बनाना है, कैसे करोगे, किस तरीके से? तो देखो सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे ट्रिक में, ट्रिक में हमको साइनाइड से कहाँ जाना है, अमाइड जाना है। कहाँ जाना है हमको, साइनाइड से अमाइड जाना है। तो आपको ना ये जो डबल बॉन्ड दिख रहे हैं, दो पाई बॉन्ड दिख रहे हैं, इसको ब्रेक करो, इसको हटाओ। इसको हटाने के बाद क्या करो, नाइट्रोजन के हिस्से में दो हाइड्रोजन टपका दो और जो कार्बन के हिस्से में उसको ऑक्सीजन दे दो, ये ऐसे। तो ये वाली चीज़ किस तरीके से कन्वर्ट हो जाएगी, देखिए आर रहेगा, आर कनेक्टेड रहेगा सी से, सी सिंगल बॉन्ड कनेक्टेड रहेगा एन से, और एन को मिल गए दो हाइड्रोजन यानी कि एन एच टू, और कार्बन को मिल गया ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में इस तरीके से डबल बॉन्ड, तो ये बन गया अमाइड। तो ये अमाइड बनाने का तरीका है। अगर आपको ट्रिक से जाना है तो मैकेनिज्म में स्टेप्स इन्वॉल्व होंगी, बट अगर आपको ट्रिक से जाना है तो इस तरीके से साइनाइड से अमाइड में जाओगे। लेकिन मान लेते हैं चौथी स्टेप में आते हैं। चौथा पॉइंट, आप लोगों के पास या तो आपने अमाइड क्रिएट कर लिया, या फिर मान लेते हैं आप लोगों के पास पहले से अमाइड अगर होता और अमाइड से अगर आपको कार्बोक्सिलिक एसिड में जाना होता तो फिर कैसे करते हैं? आपको डिस्ट्रीब्यूशन करना है। कैसे डिस्ट्रीब्यूशन करना है? जो NH2 वाला हिस्सा है इसको H देंगे और जो कार्बन की तरफ का हिस्सा है उसको इस तरीके से OH देंगे, ठीक है। तो ये कहानी कैसी हो जाएगी? आर, उसके बाद C, ऊपर में डबल बॉन्ड O और यहाँ पे OH, और प्लस में क्या आ जाएगा? प्लस में आ जाएगा NH3, ये ऐसे। यानी कि ये कुछ बात समझ में आ रही है क्या हो रहा है? ये ट्रिक मैंने बताई, ये जो पूरी बातचीत हुई है किस पे हुई है? ट्रिक। अगर आपको साइनाइड से अमाइड जाना है तो, और अगर अमाइड से कार्बोक्सिलिक एसिड जाना है तो। बट इस पूरी रिएक्शन में एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि यहाँ पे जो रिएक्शन में बाई प्रोडक्ट आप लोगों को देखने को मिलता है वो बाई प्रोडक्ट होता है तुम लोगों की अमोनिया गैस, ठीक है। अमोनिया गैस इस पूरे रिएक्शन में क्या होती है? लिबरेट होती है। अच्छा, अब इसको तुम एसिडिक मीडियम में भी कर सकते हो, बेसिक मीडियम में भी कर सकते हो। एसिडिक और बेसिक मीडियम में करने से होगा क्या, वो पहले हम मैकेनिज्म समझते हैं, और जब मैकेनिज्म कंप्लीट हो जाएगी तो हम लोग पॉइंट नंबर सिक्स बना लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं हम लोगों की मैकेनिज्म पे, चाहे एसिडिक में करो या चाहे बेसिक में करो, उससे फिलहाल अभी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। एसिडिक या बेसिक में करने से क्या दिक्कत आती है वो बात का काम है, ठीक है। तो जैसे let's imagine you have a cyanide, आप लोगों के पास साइनाइड है आर, इधर में सी ट्रिपल बॉन्ड, यहाँ पे एन, और आपने बोला कि मैं सबसे पहले इसके पास हाइड्रोलिसिस कर रहा हूँ, ठीक है, मैं इसका क्या कर रहा हूँ, हाइड्रोलिसिस कर रहा हूँ। तो जब आप इसकी हाइड्रोलिसिस करोगे तो ऑब्वियसली आप इसको मान लेते हैं एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलिसिस कर रहे हो, आपने H plus provide किया है, एच टू ओ है, हाँ ऑब्वियस है कि रिएक्शन को थोड़ी सी हीट लगेगी। अब देखो होता क्या है, नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है। अब तुम तो जानते हो कि लेविस के कंसेप्ट्स के अकॉर्डिंग ये एक बहुत ही प्यारा सा लेविस बेस है, क्योंकि ये नाइट्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन देना चाहता है, और कभी भी अगर कोई भी स्पीशीज अपना इलेक्ट्रॉन देना चाहती है तो वो किसके जैसे एक्ट करती है, लेविस बेस। अब ये अपने इलेक्ट्रॉन्स किसको देगा, ऑब्वियसली इस हाइड्रोजन को देगा, क्योंकि ये हाइड्रोजन पूरी तरीके से भिखारी है ना, कुछ है ही नहीं उसके पास। तो ऐसे करने से आपका जो नाइट्रोजन है और वो जो कार्बन है और वो जो हाइड्रोजन है उनके बीच में बन जाएगा ये इस तरीके से एक बॉन्ड। और बेचारे नाइट्रोजन ने क्योंकि इस प्रोसेस में अपना लोन पेयर बर्बाद कर दिया तो उसके ऊपर आएगा पॉजिटिव चार्ज। बेसिक केमिस्ट्री है, कुछ भी हाई फंटूश नहीं है। अब तुमको तो पता है कि नाइट्रोजन कितना इलेक्ट्रोनेगेटिव स्पीशीज है और तुम इलेक्ट्रोनेगेटिव स्पीशीज से पॉजिटिव चार्ज रखकर बैठे हो। What do you think, is it stable? कतई स्टेबल नहीं है। तो ये जो पाई इलेक्ट्रॉन्स है ना, ये पाई इलेक्ट्रॉन्स ये नाइट्रोजन खुद के ऊपर विड्रॉ करता है। तो तुम्हें पता होना चाहिए कि आखिर वो वहाँ से विड्रॉ क्यों कर रहा है, ठीक है। आपका जो नाइट्रोजन एटम है वो क्या है, आप लोगों का एक इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है, ठीक है, एक इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है। एंड आपने जो अभी रिएक्शन लिखी है उस रिएक्शन में it has positive charge, बराबर, उसके बाद पॉजिटिव चार्ज है, तो पॉजिटिव चार्ज कोई भी इलेक्ट्रोनिगेटिव स्पीशीज अपने पे रखेगी नहीं, तो उसको मिनिमाइज करने के लिए वो अपने जो पाई इलेक्ट्रॉन्स है वो खींच लेता है।
तो अगर उसने पाई इलेक्ट्रॉन्स खींचे तो क्या हो जाएगा, आर तो वैसे का वैसी, कार्बन भी वैसे का वैसी, डबल बॉन्ड आएगा, फिर नाइट्रोजन आएगा, उसके बाद यहाँ पे हाइड्रोजन है, लोन पेयर है। अब एक बात आप समझेंगे कि यहाँ पे अब कार्बन ने तो अपना पाई बॉन्ड तोड़ के नाइट्रोजन को इलेक्ट्रॉन दे रही है, अब लेकिन इस पूरी प्रोसेस में बेचारे कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया क्योंकि कार्बन के अब मात्र तीन बॉन्ड है। तो ये जो दोनों हैं, ये दोनों एक दूसरे के क्या है बताइए, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स है। ये दोनों एक दूसरे के क्या है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स है। और अगर कोई पूछेगा कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नंबर ए और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नंबर बी में से कौन सा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज़्यादा स्टेबल है, तो हम सिंपल कहेंगे resonating structure of B is much stable as compare to resonating structure of A, क्योंकि ए में तो इलेक्ट्रोनेगेटिव स्पीशीज के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ रहा था, लेकिन बी में आपके कम कार्बन जो कि कम इलेक्ट्रोनेगेटिव स्पीशीज है, ठीक है ना, ओके, ठीक है ना। तो यहाँ पे अब कार्बन, तो यहाँ पे अब कार्बन पे आ गया। अब ये अभी पूरी एक स्टेप चल रही है, ऐसा नहीं है कि ठीक है, ऐसा नहीं है कि मैडम ये स्टेप नंबर वन है, अब यहाँ से लिखना शुरू करो तो अब स्टेप नंबर टू है, वहाँ से साइकिल करने से अच्छा क्रिएट करने से अच्छा है मैं आपको ऐसा तोड़ तोड़ के तो ताकि मुझे याद रहे, अच्छा याद रहे। अच्छा, अब आप लोगों ने जो इस पर्टिकुलर प्रोसेस में नया नया ताजा ताजा कार्बोकैटायन कार्बोकैटायन क्रिएट करवाए हो, अब ये कार्बोकैटायन चाहिए तो मुझको भी नहीं चाहिए पॉजिटिव पॉजिटिव आप मेरा पॉजिटिव आप हटाओ। हेल्प करने के लिए हेल्प करने के लिए यहाँ पे आता है वाटर, ये पधारे वाटर, ये पधारे याद रखना वाटर का, याद रखना वाटर का एच एच करेंगे तो पहले से करेंगे तो पहले से ब्राउन कलर से ब्राउन कलर ठीक है नोट कर लेते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, अच्छा अब क्या होगा, अपने ये अपने बोलेगा जहां मेरे बोलेगा जब यूज मेरे खुश रह बॉन्ड कर खुश रह बॉन्ड, कार्बन बोलेगा अरे वाह, कार्बन बोलेगा वेरी हैप्पी, तो आर हो गया, कार्बन हो गया, नीचे से ऑक्सीजन कनेक्टेड है, उस ऑक्सीजन के पास उसके अपने खुद के वाटर वाले हाइड्रोजन्स हैं, तो ये इस तरीके से। लेकिन इस प्रोसेस में अगेन ऑक्सीजन के पास सिर्फ एक लोन पेयर बचा, बेचारे ऑक्सीजन के पास खुद पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो अब ऑक्सीजन अपने ऊपर से पॉजिटिव चार्ज हटाना चाहता है। सोचो एक एक करके सब अपने ऊपर से पॉजिटिव चार्ज हटाना चाहते हैं। अब पॉजिटिव चार्ज हटाने के लिए बॉन्ड ब्रेक करेगा। अब ऑक्सीजन के बाद दो ऑप्शन है, या तो वो ये वाला बॉन्ड ब्रेक करे या तो वो ये वाला बॉन्ड ब्रेक करे। अगर ऊपर वाला बॉन्ड ब्रेक करेगा तो वहीं से शुरू हो जाओगे जहाँ से, मतलब वहीं पहुंच जाओगे जहाँ से शुरू किया था। तो ऑब्वियसली इस प्रोसेस के दौरान ये वाला बॉन्ड ब्रेक होता है, सच that break होता है कि दोनों इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन अपने ऊपर रख लेता है, ये ऐसे। और H इस प्रोसेस से बाहर निकल गया, H इस स्टेप से क्या हो गया, बाहर निकल गया, H क्या हो गया, इस स्टेप से बाहर निकल गया। तो ये चीज़ कैसी हो जाएगी, R यहाँ पे C डबल बॉन्ड में N, यहाँ पे लोन पेयर, यहाँ पे H। अब इस कार्बन से कनेक्टेड है ऑक्सीजन, उस ऑक्सीजन से कनेक्टेड है आप लोगों का एक H, क्या कनेक्टेड है उससे, एक H, और ऑक्सीजन के ऊपर उसके पहले के लोन पेयर रिटेन हो गए, उसको कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अब एक और तकलीफ है, क्या तकलीफ है, अब तो सब कुछ सही चल रही है गाड़ी, अब काई की तकलीफ है तुम्हें, यहाँ से जो H plus तुमने अभी बाहर निकाला है, ठीक है, यहाँ से जो तुमने H plus अभी अभी बाहर निकाला है, कौन सा वाला H plus, water का H plus, ठीक है, ये जो अभी अभी H plus यहाँ से बाहर निकला है, इस H plus को शांति ना मिली, बेसिकली शांति नाइट्रोजन को ना मिली। नाइट्रोजन चला अपने फिर से लुईस बेस वाले कैरेक्टरिस्टिक्स दिखाने, इस हाइड्रोजन की मदद करने, और फिर से जाके उसको अपने पास आके जोड़ लेगा। ये देखो फिर से आया और उसको अपने पास उसने क्या कर लिया, जोड़ लिया। तो जोड़ने से क्या हो गया, R carbon double bond nitrogen, lone pairs की मदद से जोड़ा है, मतलब खुद पे पॉजिटिव, हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन। अब ये हाइड्रोजन क्योंकि वाटर से आए हैं तो इसीलिए मैं इसको ऐसा H दिखा देती हूँ, ठीक है। अच्छा, और यहाँ पे आ गया आपका O और यहाँ पे लोन पेयर और यहाँ पे एक और हाइड्रोजन है। ये हाइड्रोजन भी वाटर का है तो इसको भी हम लोग ब्राउन कलर से डिनोट करते हैं। अब देखो जहाँ से हमने कहानी शुरू की थी, नाइट्रोजन के ऊपर का पॉजिटिव चार्ज हटाना था, जिसके लिए हमने पाई इलेक्ट्रॉन को खींचा, फिर नाइट्रोजन ने अपनी बेशर्मी से पाई इलेक्ट्रॉन क्या कर लिया, वापस से पॉजिटिव चार्ज अपने पर ले लिया। तो वापस से अब ये पाई इलेक्ट्रॉन तोड़ो और फिर से नाइट्रोजन को दो, बराबर, वापस से पाई इलेक्ट्रॉन तोड़ो और फिर से नाइट्रोजन को दो। तो जब ये पाई इलेक्ट्रॉन टूटेगा और बाई बॉन्ड टूटेगा, सॉरी not pi electron, तो आर सी यहाँ पे कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड रहेगा नाइट्रोजन, इधर लोन पेयर आएगा, इधर हाइड्रोजन रहेगा, इधर हाइड्रोजन रहेगा, और यहाँ पे अब बेचारे कार्बन पे फिर एक पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो गया। कार्बन बोलता है यार जब जब तेरा पॉजिटिव मैं हटाता हूँ मेरे पे खुद पे पॉजिटिव आ जाता है, इसका मतलब इस पूरी प्रोसेस में बेचारे कार्बन पे दो बार पॉजिटिव आया। पिछली बार कार्बन की मदद करने कौन आया था, पानी आया था, इस बार भी कार्बन की मदद करने कौन आएगा, वाटर आएगा, ठीक है। तो चलो अभी नेक्स्ट वाली स्टेप में मैं यहाँ लिख देती हूँ कि एरो, ये उसके ऊपर वाटर है, ये वाटर है आप लोगों का, ठीक है, ये वाटर है, वाटर के ऊपर ये इलेक्ट्रॉन के पेयर्स हैं। अच्छा अभी क्या होगा, ये बोलेगा रखो भाई यार तुम बना लो बॉन्ड बना लो। तो अब तुम सोचो अगर यहाँ पे बॉन्ड बना तो आर होगा, कार्बन होगा, नीचे में ओ एच होगा, ठीक है, बाद में हम ब्राउन कलर वगैरह डिसाइड करेंगे, ऊपर में ऑक्सीजन आएगा, इधर हाइड्रोजन होगा, इधर हाइड्रोजन होगा और इधर पे पॉजिटिव चार्ज होगा। लेकिन क्या अब तुम्हें लगता है कि कार्बन को आप लोगों के इस प्रकार के किसी बॉन्डिंग की ज़रूरत है? मतलब तुम देखो कार्बन ने क्या किया है, ऊपर एच टू ओ ग्रुप लगा दिया है, ठीक है, ऊपर क्या लगा दिया, एच टू ओ ग्रुप लगा दिया है। अच्छा ऊपर कौन सा ग्रुप लगाया है, एच टू ओ ग्रुप लगाया है। अब ऐसे में अब ये एच टू, एक मिनट रुको, मेरे को ऐसा लगता है मैंने कहीं अंडा दे दिया, रुको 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 रुको, यहाँ तक तो मैंने सब ठीक किया है। उसके बाद नाइट्रोजन का पॉजिटिव अपन ने हटाया, हाँ तो कार्बन पे पॉजिटिव क्रिएट हुआ। हाँ सुनो सुनो, कार्बन पे पॉजिटिव क्रिएट होता, अब कार्बन के उस पॉजिटिव को हटाने के लिए ये क्या करता है, अपने ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ कर देता है ताकि यहाँ डबल बॉन्ड बन जाए। अब ये इलेक्ट्रॉन्स अगर वो यहाँ कर रहा है तो ये जो एक और हाइड्रोजन का H plus है ये इसको भी बाहर निकाल देता है, वो, वो भी बाहर चला जाता है। यानी कि इनडायरेक्टली आखिरी में आपके पास क्या बचा, पानी का सिर्फ डबल बॉन्ड ओ बचा। हाँ, और सिर्फ क्या बचा, डबल बॉन्ड ओ बचा। क्या बचा, सिर्फ डबल बॉन्ड ओ बचा। अब यहाँ पे वैसे तो नेक्स्ट पानी के मॉलिक्यूल की नीड नहीं थी, बट फिर भी नेक्स्ट पानी का मॉलिक्यूल फिर आता है। क्यों आता है? इस कार्बन पे अटैक करने। क्यों आता है? क्योंकि तुम जानते हो कि इस पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज होगा, इस पे पार्शियल पॉजिटिव होगा और ऑक्सीजन पे यहाँ पे पार्शियल नेगेटिव होगा। तो ये ऑक्सीजन आया एकदम यहाँ पे कि चलो भाई मैं तुम पे यहाँ पे आके अटैक करता हूँ। क्या इसके यहाँ आने से, क्या इसके यहाँ आने से ये जो बाजू का जो बॉन्ड है ये टूटना चाहिए? बिल्कुल टूटना चाहिए। एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, चार बॉन्ड, तो पांचवा बॉन्ड ये कहाँ से बनेगा? बट ये क्यों टूटेगा? तुम खुद सोचो, बट ये बॉन्ड क्यों टूटेगा? इसका कुछ रीज़न होना चाहिए टूटने का। तो रीज़न ये होना चाहिए कि ऊपर वाली स्टेप में से देखो अगेन एक एच भगाया गया है, ऊपर वाली स्टेप में से अगेन एच प्लस को भगाया गया है, तो वो जो एच प्लस ऊपर वाली स्टेप में जनरेट हुआ था वो ऊपर वाली स्टेप के एच प्लस की देखकर नाइट्रोजन की फिर जीभ लपलपाई, वो पहुंचा इस एच प्लस को। तो जैसे ही वो एच प्लस को लेगा तो नाइट्रोजन का एन एच थ्री बन जाएगा। Ammonia is a very good leaving group, वो बाहर निकलेगा। बाहर निकलने के बाद वो बोलेगा कि दोनों इलेक्ट्रॉन्स क्या चाहिए, मुझको चाहिए। क्यों मुझको चाहिए? क्योंकि जब वो एन एच टू में एक और एच को जोड़ लेगा तो क्या हो जाएगा बताओ, एक पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो जाएगा। उस पॉजिटिव चार्ज को हटाने के लिए उसको लोन पेयर चाहिए। अच्छा, तो वो लेके चला गया, अपना बॉन्ड पेयर लेके चला गया, तो ये बन गया एन एच थ्री, बराबर। अच्छा, अब आगे ये वाली स्पीशीज क्या हुई, आप लोगों के पास आर है, इधर सी है, अच्छा अब इधर में डबल बॉन्ड ओ है और इस वाली स्पीशीज से आके कनेक्ट हो गया ऑक्सीजन, इधर हाइड्रोजन, इधर हाइड्रोजन, इस पे लोन पेयर और ये पॉजिटिव चार्ज। अब ऑक्सीजन नहीं चाहता कि फिर से उस पर पॉजिटिव आए, पॉजिटिव हटाने के लिए क्या करेगा, इस एच प्लस को फिर से गेट आउट करेगा, निकल बाहर तू, ऐसा एकदम। लेकिन एच निकलेगा, इलेक्ट्रॉन ओ पे आएंगे, ठीक है। तो ऐसी प्रोसेस में अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, आप लोगों के पास एन एच थ्री है, आप लोगों के पास एच प्लस है जो अगेन पानी से आया है, और उसके बाद आपके पास है R C double bond O और ये ओ एच। तो इस तरीके से ये कार्बोक्सिलिक एसिड तैयार हुआ और ये दोनों मिलके कर, तैयार कर लेते हैं एन एच फोर पॉजिटिव यानी कि अमोनियम आयन। तो ये होती है इसकी पूरी मैकेनिज्म। मैकेनिज्म अब ये जो पूरी फॉलो होती है it is a S N two mechanism. अब एस एन टू के जो जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो वो कैरेक्टरिस्टिक्स इस मैकेनिज्म के भी होते हैं, ठीक है। जो जो कैरेक्टरिस्टिक एक एस एन टू मैकेनिज्म के होते हैं वो वो सारे सारे कैरेक्टरिस्टिक्स इस मैकेनिज्म के भी रहेंगे, ठीक है। अच्छा, पॉइंट नंबर सेवन में आ गए हम लोग। ओके, यहाँ तक हम लोगों ने डन कर लिया। अब पॉइंट नंबर एट में आते हैं।
अगर आपने इस मैकेनिज्म को, अगर आपने इस चीज़ को बेसिक मीडियम में करवाया होता तो क्या फ़र्क पड़ता, ठीक है। अगर आपने इसको बेसिक मीडियम में करवाया होता तो आप लोगों को क्या फ़र्क पड़ता और एसिडिक मीडियम में आंसर किस तरीके से अलग आता है। तो इमेजिन करें आपके पास एक अल्काइल साइनाइड है R C triple bond N, okay. अब अगर आप इसको करवा रहे हैं एसिडिक मीडियम में लेट से, तो H plus है, यहाँ पे H two O है और यहाँ पे हीट भी है। तो ऐसे में जब जब एसिडिक मीडियम में होगा तो ऐसा नहीं कि अमोनियम आयन नहीं बनेगा, अमोनियम आयन बनेगा। अगर आप इसको बेसिक मीडियम में भी करवाते हो तो बेसिक मीडियम में भी होने से क्या हो जाएगा, यहाँ पे अमोनियम आयन बनेगा। बस फर्क इतना है कि एसिडिक मीडियम में कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है, लेकिन जब आप बेसिक मीडियम में रिएक्शन कराते हो तो बेसिक मीडियम में रिएक्शन में कार्बोक्सिलिक एसिड एच मतलब इस एसिड के फॉर्मेट में नहीं रहता, वो रहता है आप लोगों के आयन के फॉर्म में, ये ऐसे बस, और कोई अंतर ना है, बस बाकी तुम लोगों के हाथों में पूरी रिएक्शन है। अगर आपने इसको बनाया है कौन से मीडियम में, बेसिक मीडियम में, तो एंड रिजल्ट दोनों केसेस में सिमिलर रहता है। हाँ, बट किस बारे पे डिपेंड, अ, वेरिएशन होता है, ये इस, अ, रिस्पेक्ट में आप लोगों को वेरिएशन देखने को मिलेगा। खत्म कहानी, ठीक है। बस यहाँ पे पूरी उसकी कहानी हम लोगों की क्या हो गई, खत्म हो गई एकदम बड़े मजे से, ठीक है। अच्छा, अब आगे उसके अलावा अब हम लोग, अ, कैसे करें ब-, ब-, बताओ। <clears throat> अब इसके ऊपर के कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं, किस प्रकार के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे ज़रूरी चीज़ इंपॉर्टेंट कि ये S N two mechanism follow करता है, याद रखना। ये कौन सी मैकेनिज्म फॉलो करता है, एस एन टू। कौन सी मैकेनिज्म फॉलो करता है, ये S N two mechanism follow करता है। अब जैसे इमेजिन करो, आप लोगों को मैंने कहा कि मुझको ये वाला कार्बोक्सिलिक एसिड बनाने का है, this is known as benzoic acid. क्या ये above discuss method hydrolysis of cyanide, ठीक है, इस मेथड से क्या ये प्रोसेस, ये प्रोडक्ट बनाया जा सकता है क्या? अभी आप लोगों का ये प्रोडक्ट बन चुका है, ये दिस इज अ प्रोडक्ट, ये मैं प्रोडक्ट साइड लिख रही हूँ। क्या ये प्रोडक्ट इस पर्टिकुलर मेथड से बनाया जा सकता है क्या? आपके टीचर ने आपको पूछा क्या ये सूटेबल मेथड है, तुरंत जवाब देना। एस एन टू मैकेनिज्म है, एस एन टू मैकेनिज्म का मतलब वहाँ पे आप लोगों को क्या चाहिए, ये आप लोगों का सी ओ ओ एच, यहाँ पे ज़रूर कोई एक अल्काइल हैलाइड यूज़ हुआ होगा, जैसे कि ध्यान दो ये वाला P H C O O H बनने से पहले ये P H C triple bond N रहा होगा, बराबर। अब ये जो P H C triple bond N जब ये रहा होगा तो ये P H C triple bond N आपको कहाँ से मिला होगा? ये P H triple, C triple bond N आपको पी एच बी आर से मिला होगा। तो क्या पी एच बी, बी आर को एक स्टार्टिंग मटेरियल लेकर क्या मैं इसको ऑब्टेन कर सकती हूँ with the help of this mechanism? तो आप बोलोगे यहाँ पे बिग नो, यहाँ पे हम इसको ऑब्टेन नहीं कर सकते, ठीक है, इसको हम लोग यहाँ पे ऑब्टेन नहीं कर सकते, ठीक है। क्यों नहीं कर सकते? Doubt. S N two mechanism, बराबर, एस एन टू मैकेनिज्म बताओ, आपके एस एन टू मैकेनिज्म में वन डिग्री के सबस्ट्रेट सबसे बेटर होते हैं और कुछ हद तक टू डिग्री के, और ये सब तो ये पी एच पी एच वाले तो लोग चलते ही नहीं है अगर डायरेक्ट अल्काइल ग्रुप है तो, अराइल ग्रुप है तो। अच्छा, उसके अलावा मान लेते हैं अगर मैं आपसे कल को ये पूछूँ कि आपको ये क्रिएट करना है, let's say you have a ring, ठीक है, इस रिंग में आप लोगों के पास ऐसे ग्रुप लगे हुए हैं, आपको ये क्रिएट करना है, क्या आप ये वाला एज अ स्टार्टिंग मटेरियल अगर आप बोल रहे हो कि अच्छा ज़रूर इस रिएक्शन में स्टार्टिंग मटेरियल ये लिया गया होगा, ये ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्या इस स्टार्टिंग मटेरियल को मैं किसी अल्काइल हैलाइड वाली प्रोसेस से ला सकती हूँ क्या? मतलब पहले मेरे पास अल्काइल हैलाइड रहा होगा, फिर उस अल्काइल हैलाइड को मैंने साइनाइड में कन्वर्ट किया होगा, तो ये जो अल्काइल हैलाइड से साइनाइड में कन्वर्ट होने वाली प्रोसेस होती है ना, ये एस एन टू होती है, और एस एन टू प्रोसेस कभी भी थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड्स के लिए नहीं होती। तुम चेक करो, अगर यहाँ पे मैं साइनाइड को हटा के एक्स लगा दूँ ना, तो ये थ्री डिग्री का अल्काइल हैलाइड बन जाएगा। थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड्स अगर आपके जो रहते हैं वो एस एन टू रिएक्शन के साथ बहुत ही गंदा इफेक्ट देते हैं, तो देयरफॉर ये रिएक्शन नहीं होगी। मैं इस रिएक्शन को एस एन टू नहीं कह रही हूँ महान प्राणियों, मैं अल्काइल हैलाइड से साइनाइड जाने वाले को एस एन टू कह रही हूँ। और हमारा क्वेश्चन भी यही है कि अगर आपको नाइट्राइल मेथड से एसिड बनाना है तो नाइट्राइल मेथड को अगर नाइट्राइल को अगर किसी का अल्काइल हैलाइड से ऑब्टेन किया जाए तो क्या वो सही होगा, वो हमारा क्वेश्चन है। तो थ्री डिग्री में सही नहीं होगा, अराइल हैलाइड में भी सही नहीं होगा। और एक और कंडीशन है जब ये तरीका सही नहीं होगा, वो ये है C H three C double bond C और ये सी ओ ओ एच। अब देखो सी ओ ओ एच डायरेक्टली ऐसे कार्बन को जुड़ा है जो कि एक डबली बॉन्डेड सिस्टम है, बराबर, ये एक डबली बॉन्डेड सिस्टम है। अब अगर कोई पूछेगा कि यहाँ पे कौन सा नाइट्राइल यूज किया होगा, तुम और मैं तपाक से बोलेंगे कि ये वाला नाइट्राइल यूज किया है। अगर ये वाला नाइट्राइल यूज किया होगा तो इस नाइट्राइल के लिए अल्काइल हैलाइड कौन सा वाला यूज किया होगा? तुम बोलोगे क्या दिक्कत है उसमें, साइनाइड हटाओ और साइनाइड के जगह आपने कोई लगा दिया अल्काइल हैलाइड। तो ये जो अल्काइल हैलाइड होता है, जब alkyl halide directly doubly bonded system से लग जाए, इसे कहते हैं हम लोग विनाइल हैलाइड, इसे कहते हैं vinyl halide. And vinyl halides are also not suitable for S N two mechanism.
सो, आप अगर वेनाइल हैलाइड को यूज़ नहीं कर सकते तो ये कैसे बनेगा, ये नहीं बनेगा तो ये कैसे बनेगा, सोचिए, ठीक है। तो vinyl halide, three degree alkyl halide and, uh, benzene ring with आप लोगों का B R is not at all a good method, ठीक है। Aryl halides basically are not a good method for obtaining your results, ठीक है, फॉर ऑब्टेनिंग दी रिजल्ट्स। ये अच्छे मेथड नहीं है एस एन टू मैकेनिज्म के लिए, ठीक है, एस एन टू मैकेनिज्म के लिए they are not good methods. बस खत्म, यही आपका पॉइंट था, यही आपकी रिएक्शन थी, कहानी खत्म हो गई। कल हम लोग नेक्स्ट मेथड ऑफ प्रिपरेशन पढ़ेंगे, एक और टुकुर टुकुर धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा। तो अभी कल टुकुर टुकुर धीरे धीरे थोड़े थोड़े के लिए कोशिश करना कि अपना <clears throat> जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट वाला पार्ट हमने पढ़े थे एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स में, आप उसको रिवाइज करके रखो। और साथ ही साथ में जब हमने इलेवेंथ स्टैंडर्ड की जीओसी पढ़ी थी तो जीओसी को पढ़ते वक्त तुम लोगों को मैंने कुछ एसिडिक स्ट्रेंथ, बेसिक स्ट्रेंथ जैसी चीज़ें सिखाई होंगी, शायद तुम्हें याद हो, तो उन चीज़ों को रिवाइज कर लेना। फ्यूचर में आप लोगों को अभी इसी चैप्टर में उसकी काफ़ी नीड पड़ेगी, ठीक है। मैं वापस से वो सारे प्रवचन रिपीट नहीं करूँगी क्योंकि ऑलरेडी वाली चीज़ें हम लोग क्लास में सीख चुके हैं, राइट। तो ऐसे में आप उसको नोट्स कॉपी खोलना, रिवाइज करना, जब रिवाइज करोगे तो अपने आप दिमाग में आ जाएगा याद कि अच्छा तुम तो ऐसे थे, ठीक है, लाइक that, ठीक है। चलो तो अभी इस चीज़ को हम लोग ओवर करते हैं फिर।